Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप ऑलरेडी जानते हो कि हमने HYDROGEN CHLORIDE का जो चैप्टर है वो स्टार्ट किया हुआ है एंड uh, उसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी आपको जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है वो मैंने डिस्कस कर ली थी। आज के लेक्चर के अंदर हम chemical properties को स्टडी करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, सबसे पहले तो आज हमने ऑफ कोर्स chemical properties के बारे में स्टडी करना है और इस केमिकल प्रॉपर्टी में तीन चार ही प्रॉपर्टीज़ हैं, तो हम एक एक करके जल्दी से उसको ख़त्म कर लेते हैं। सबसे पहले बेटा हमारे पास आता है कंबस्टिबिलिटी। कंबस्टिबिलिटी का मतलब होता है क्या ये खुद तो नहीं जलता या आग लगाने में हेल्प तो नहीं करता। तो अगर आपको याद हो, जब मैंने आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ाया था तो उस फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर हमने ये देखा था कि मेरे पास एक कंटेनर है और उस कंटेनर के अंदर हमने एक कैंडल रखा था और जैसे हमने एक HCl गैस को उस कंटेनर के अंदर फिल किया तो हमारा जो, जो कैंडल था वो बुझ जाता है। तो उससे हमें दो बातें बहुत क्लियर हो गई थी। पहली बात तो देखो, हमें ये यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि ये जो गैस है ये कंबस्टिबल नहीं है। तो गैस is not combustible. अब कंबस्टिबल का मतलब क्या होता है, क्या वो खुद जलता तो नहीं? नहीं जलता ये। और दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये था, अगर आपको याद हो, कि इसकी प्रेजेंस के अंदर जो कैंडल थी वो आपकी बुझ जाती है। तो इसका मतलब होता है कि ना ही ये कंबशन के लिए सपोर्ट करता है। सो do not support combustion. तो ना ये खुद जलता है और ना ही ये जलने में कहीं हेल्प करता है। तो ये है इसकी सबसे पहली केमिकल प्रॉपर्टी। आई होप आपको ये प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलिए अब आपको लेके चलता हूं बेटा इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है बेटा इसकी थर्मल डिसोसिएशन। तो नंबर वन आया, नंबर टू है ना ये आपका, सेकंड है, दैट इज थर्मल डिसोसिएशन। हर वर्ड का ना बेटा मतलब होता है, केमिस्ट्री में ऐसा कुछ नहीं कि याद ही करना पड़ता है, समझना होता है। और ये क्योंकि प्रॉपर्टीज है तो डिसोसिएट का मतलब क्या होता है? डिसोसिएट का मतलब होता है किसी चीज का टूटना। अगर हमारे पास एक HCl गैस है, सपोज मेरे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर क्या है, मेरा HCl का गैस है, और अगर मैं उसको हीट प्रोवाइड करूं तो जब इसका जो हीट है वो ग्रेटर देन 500 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा तो ये जो HCl गैस है ये आपका टूट कर हाइड्रोजन एंड क्लोरीन गैस में ये तो मतलब ये है कन्वर्ट हो जाएगा। सो, मतलब क्या है, मतलब बहुत सिंपल है कि अगर मान लीजिए मेरे पास है टू, टू नहीं, मैं मान लीजिए आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे HCl है और HCl के केस में अब मैंने यहाँ पे टू क्यों लगाया था क्योंकि मुझे पता कि H two plus C L two बनता तो डबल लगाना पड़ेगा, बट कोई नहीं, आपको पूरा करके दिखाता हूँ। सो, अगर इसका टेम्परेचर 500 डिग्री सेल्सियस तक हम कर देते हैं तो ये आपका जो HCl है इसका बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और उसी बॉन्ड ब्रेक होने की वजह से हमें मिलता है hydrogen as well as chlorine. अब ऑब्वियस है बैलेंस करने के लिए मुझे यहाँ टू करना पड़ेगा। तो आपको ये बात बेटा याद रखनी है कि अगर मैं HCl गैस के बारे में बात कर रहा हूँ और अगर उसका टेम्परेचर ग्रेटर देन 500 डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो उस कंडीशन के अंदर ये टूट कर, क्योंकि डिसोसिएशन तभी कहा गया है, टूट कर आपका H two N C L two जो है वो क्रिएट करेगा। बात करते हैं बेटा अपने तीसरे केमिकल प्रॉपर्टीज की, और तीसरा केमिकल प्रॉपर्टी ये है कि अगर मेरे पास एक HCl गैस है उसको अगर मैं किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करवाता हूं, अब ये नहीं कि किसी भी मेटल की बात हो रही है, अगर आपको याद हो तो आपका एक, अ, क्या कहते हैं उसको, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज होती है, इलेक्ट्रोकेमिकल इसमें बेटा सीरीज होती है, और उस इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर हमारे यहीं पे, यहाँ पे ना कहीं नीचे हाइड्रोजन लिखा होता है। अब उस हाइड्रोजन के ऊपर वाले जितने भी मेटल्स हैं, ये जो रिएक्शन मैं बताने वाला हूं ये सिर्फ उसी के लिए एप्लीकेबल है, और वो क्योंकि ज्यादा रिएक्टिव है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, इसलिए HCl से वो H को रिप्लेस करके खुद लग जाते हैं। तो एक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर जो जो मेटल्स हाइड्रोजन से ऊपर पाए जाएंगे, ठीक है, वो इस हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे, अपना सॉल्ट क्रिएट करेंगे और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो लिबरेट हो जाएगी। सो, अगर मैं सिंपल तरीके से आपको समझाऊं तो अब हम बात कर रहे हैं विद मेटल, और विद मेटल के अंदर हमने क्या देखा कि अगर मेरे पास मान लीजिए कि मेरे पास क्या है, एक मेटल है और उस मेटल के साथ अगर मेरे पास है HYDROGEN CHLORIDE गैस, और जैसे हाइड्रोजन गैस के साथ बेटा HYDROGEN CHLORIDE गैस के साथ रिएक्ट करेगा तो सबसे पहले तो ये बनाएगा मेटल क्लोराइड, और साथ में बेटा क्रिएट करता है हाइड्रोजन। सो बेटा बस आपको इतनी बात समझनी है कि कौन से मेटल्स की बात हो रही है, ये उन मेटल्स की बात हो रही है जो हाइड्रोजन से ऊपर होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए मैं आपके पास एक सोडियम लिख देता हूँ, ये एक सिंगल वेलेंट का यहाँ पर एटम मैंने यहाँ पे लिया है, मतलब ये कि इसके आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, और साथ में बेटा मेरे पास हो गया यहाँ पर that is HCl। तो क्या करेगा, Na इस H को कर देगा रिप्लेस, और हाइड्रोजन जो है वो बाहर निकल जाएगा और अपने ही हाइड्रोजन के साथ मिलकर यह हाइड्रोजन जो मॉलिक्यूल है वो क्रिएट करता है। मतलब एज ए रिजल्ट आपका बनेगा NaCl और साथ में बन जाएगा बेटा आपके पास H2। अब ये 2 है तो यहाँ 2 करना पड़ेगा आपको, और क्योंकि Cl2 हो गया, हाइड्रोजन 2 है तो Cl यहाँ 2 करने के लिए मुझे 2 यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो गया। अब क्योंकि Na2 है तो यहाँ पे भी 2 करना पड़ेगा। तो देखो इस तरह से बेटा हमारी इक्वेशन बैलेंस हो जाती है। ये मेरा एक मोनोवेलेंट है, मोनो मतलब सिंगल वेलेंट मतलब एक आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन है इसके। अगर मैं एक डाईवेलेंट एक मेटल का एग्जांपल भी देता हूँ, डाईवेलेंट का एग्जांपल मैं आपको कैल्शियम का एग्जांपल दे देता हूँ। मेरे पास कैल्शियम है, HCl का प्रेजेंट है, तो इससे क्या बनेगा आपके पास, ये बनेगा CaCl2 plus बना आपके पास H2। तो यहाँ 2 कर देता हूँ तो ऑटोमेटिकली बेटा ये आपका बैलेंस हो जाता है, ठीक है। इसको मैंने डाइवेलेंट इसलिए बोला क्योंकि कैल्शियम के आउटर मोस्ट शेल में सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। चलो ट्राइवेलेंट की भी बात कर लेते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन से ऊपर हमें आयरन भी मिलता है। अब आयरन को अगर मान लीजिए मैं HCl के साथ रिएक्ट करवा भी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको एक याद हो बेटा, आयरन के ना एक्चुअली यहाँ पे मैं जो यूज़ कर, ट्राइवेलेंट नहीं है ये, डाइवेलेंट वाला यूज़ करूँगा मैं। मतलब ये है कि Fe जो है अगर HCl के साथ रिएक्ट करता है तो ये फेरस क्लोराइड बनाता है, फेरिक क्लोराइड नहीं बनाएगा, उसकी भी कंडीशन होती है, तो इसलिए मैं फेरस की बात करूँगा। वैसे तो अगर आयरन की आप बात करते हो तो ये फेरिक एंड फेरस दोनों हमें बना के देता है, लेकिन अगर मैं नॉर्मल कंडीशंस के अंदर अगर आयरन को HCl से रिएक्ट कराऊँगा तो वो फेरस क्लोराइड बनाएगा, मतलब FeCl2 आपका क्रिएट करता है, साथ में आपका H2 यहाँ पे बनेगा। तो बस 2 यहाँ कर दूँगा, तो ये मेरा फेरस है, क्यों? क्योंकि Fe के जो इसका आयन है ना वो Fe2 positive वाला आयन है, इसलिए फेरिक क्लोराइड होता तो FeCl3 बनता, तो ये स्पेशल मतलब दूसरे कंडीशन में बनेगा, ऐसे नहीं बनने वाला ये। तो अभी के लिए आप इतना ही समझिए कि मेरे पास Fe है, Fe को HCl से मैंने रिएक्ट करवा दिया तो मेरे पास एक फेरस क्लोराइड क्रिएट होता है, साथ में हाइड्रोजन मेरा क्रिएट होगा। डन। तो ये जो है ये है हमारा विद मेटल। अब हमें बात करनी है बेटा फोर्थ पॉइंट की, that is reaction with ammonia. With ammonia, ठीक है। सो पहले तो आपको बता दूं बेटा अमोनिया का मतलब क्या है। यहाँ पे अमोनिया का मतलब है दैट इज एन एच थ्री, और ये गैशियस स्टेट में ही आपने इसको लेना है, ठीक है। अ, वैसे इसको सही तरीका दिखाने का तो यही है कि इसका ब्रैकेट यहाँ नहीं होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए आपको। अब ठीक है। सो होता क्या है, सिंपल सी बात यह है कि अगर मान, मान लीजिए कि मैं अपने HCl को, जो कि गैशियस स्टेट के अंदर है, उसको रिएक्ट कराता हूँ अमोनिया के साथ, दैट इज एन एच थ्री, जो कि फिर से गैशियस स्टेट के अंदर है, तो जैसे ही बेटा ये आपस में रिएक्ट करेंगे, ये बन जाते हैं बेटा आपके एन एच फोर सी एल। इसको बोला जाता है अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड। और क्योंकि अमोनियम क्लोराइड आपका बनता है, इसलिए हमें डेंस वाइट फ्यूम्स दिखाई देती है, ठीक है जी। सो फ्यूम्स, तो सिंपल सी बात यह है बेटा कि, अ, अगर मेरे पास एक अमोनिया है, अमोनिया के साथ HCl गैस जो है वो मैं रिएक्ट करवा देता हूँ, तो एज ए रिजल्ट वो मुझे अमोनियम क्लोराइड दे देगा और वो डेंस वाइट फ्यूम्स की फॉर्म में हमें मिलता है। इसमें जो सबसे बड़ी खास बात है ना, वो एक्चुअली पता क्या है कि मैं यहाँ पे दो गैसेस को आपस में मिला रहा हूँ, बट एज ए रिजल्ट जो मुझे मिल रहा है वो एक्चुअली सॉलिड स्टेट के अंदर होता है। सो, ये कह सकते हो कि ये एक ऐसा रिएक्शन है जिस रिएक्शन के अंदर आपके टू गैसेस जो हैं वो कंबाइन होकर, ठीक है ना, क्या बना रही है बेटा यहाँ पे कंबाइन होकर, कंबाइन होकर बना रही है solid, combined to form, to form solid. So इसके साथ बेटा आपकी जो chemical properties है वो यहाँ पे खत्म हो जाती है। इसके बाद अब हमें बात करनी है बेटा एमोन-, अ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बारे में, और वो हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने chemical properties of ammonium chloride gas के बारे में हमने स्टडी किया, एंड, uh, आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.